नमस्कार दोस्तों, Budhhatech में आप लोग का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। बेसिकली दोस्तों, आज मैं बात करूंगा adsense suspension के बारे में। बहुत सारे न्यू youtuber का क्या हो रहा है, उन लोगों का जो adsense account है वो 30 दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया गया है ड्यू टू इनवैलिड क्लिक्स। तो अगर दोस्तों आपका 30 दिन के सस्पेंड हो गया है तो इन 30 दिनों में आप क्या करेंगे और 30 दिन के बाद यानी जब आपका adsense account री एनेबल हो जाएगा उसके बाद फिर आपको क्या करना है, इस बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों मैं आगे बढ़ने से पहले ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने हमारे channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक करके हमारे channel को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं एडसेंस और यूट्यूब के बारे में और सारी महत्वपूर्ण जानकारियां आप लोगों को दे सकूं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं हर मुद्दे में बात करूंगा, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। तो दोस्तों सबसे पहले आप क्या करेंगे, सपोज कर लीजिए आपका जो adsense account है 30 दिन के लिए सस्पेंड हो गया है। इस केस में आप बिल्कुल निराश नहीं होंगे, बिल्कुल ही हताश नहीं होंगे। सबसे पहले बात, जो आप अपना वीडियो बनाते हैं यूट्यूब के लिए वो आप कंटिन्यू रखेंगे। कई लोग क्या करते हैं, 30 दिन के लिए वीडियो ही नहीं बनाते हैं। उन्हें लगता है यार adsense account तो 30 दिन के लिए सस्पेंड हो गया है, अब वीडियो बना के क्या फ़ायदा, कोई पैसे तो बन नहीं रहे हैं, कोई पैसे मिल नहीं रहे हैं, तो क्यों मैं वीडियो बनाऊँ। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि होगा क्या कि आप यदि वीडियो बनाना बंद कर देंगे तो आपके जो सब्सक्राइबर हैं, पहले से जो आपके सब्सक्राइबर हैं वो आपके channel को छोड़ सकते हैं, आपके channel को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं। उन्हें तो लगेगा कि अरे ये channel तो कोई वीडियो अपलोड करता ही नहीं है, तो मैं इस channel को क्यों सब्सक्राइब करूं, मैं इसे अनसब्सक्राइब कर देता हूं। इस केस में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 30 दिन में कम से कम 5 वीडियो ज़रूर बनाएं, ताकि आपके सब्सक्राइबर का विश्वास बना रहे आपके channel पे। और दोस्तों जो सबसे पहला वीडियो बनाएं उसमें आप अपने एडसेंस डिसेबल के बारे में ज़रूर बताएं। आप बताएं कि मेरा 30 दिन के लिए adsense account बंद हो गया है, मैं फिर भी आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ऐसा करके आप, और आपका जो suspension का ईमेल आया है एडसेंस के द्वारा वो भी ज़रूर दिखाएं व्यूअर को, क्योंकि ये फेक नहीं लगना चाहिए। इससे होगा क्या कि व्यूअर को आपके प्रति सिंपैथी आएगी और एक महीने के अंदर में आप कम से कम 5 वीडियो अपलोड करें, इससे उल्टा आपके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे। और दोस्तों जैसे ही आपके 30 दिन पूरे हो जाते हैं, इट मीन्स यदि आपका adsense account 1 तारीख को बंद हुआ है तो अगले महीने के 2 तारीख को आपका जो adsense account है री एनेबल कर दिया जाएगा और फिर से आपके वीडियोज़ में ad आने शुरू हो जाएंगे। बट इसके बाद आपको सावधानी क्या बरतनी है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यदि अगली बार आपका adsense account डिसेबल होता है तो वो 6 महीने के लिए होता है या फिर हमेशा के लिए हो जाता है, और ये पूरा डिपेंड करता है एडसेंस पे कि 6 महीने के बाद भी आपका adsense account री एनेबल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। ये सब एडसेंस के हाथ में है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आप फॉर्म भरते रह जाइएगा, कुछ नहीं होगा आपका। इसलिए मैं जो जो कहूँगा आप वैसा वैसा करेंगे।
तो आप बिल्कुल ही सेफ रहेंगे। और दोस्तों सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आगे ऐसी वीडियो बनाने वाला हूँ। तो दोस्तों आपका चैनल री एनेबल कर दिया गया है, तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले don't click on your ads. इसका मतलब ये होता है कि आप अपने वीडियो के एड्स पे क्लिक ना करें। तो दोस्तों मैं इसका पूरा खेल आपको बताता हूँ। होता क्या है कि कई लोग बोलते हैं कि मैं तो बस सिंपली अपना वीडियो देखता हूँ यूट्यूब पे, क्लिक तो नहीं करता हूँ। तो दोस्तों पहली बात तो आपको अपना वीडियो देखना ही नहीं चाहिए। तो दोस्तों होता क्या है, सपोज कर ले ये मेरा डेस्कटॉप है, तो एड्स कहाँ कहाँ पे आते हैं मैं आपको बताता हूँ। एड्स यहाँ पे आते हैं और एक यहाँ पे आता है, ये होते हैं ओवरले एड्स। एक यहाँ पे आया, एक यहाँ पे आया। तीसरा कहाँ पे आता है, तीसरा होता है स्किपेबल एड्स और नॉन स्किपेबल एड्स। तो वीडियो स्टार्ट होने से पहले ये एड्स आते हैं। तो जो स्किपेबल एड्स होते हैं उनमें क्या होता है, सपोज कर ले वो जो एड्स है वो 10 सेकंड का है और आपने वो ad 5 सेकंड तक देख लिया, तो आपने वो ad 50% से ज़्यादा देख लिया। तो एडसेंस क्या करता है, एडसेंस उसे वन क्लिक मानता है दोस्तों। और अगर नॉन स्किपेबल एड्स आया तो वो वन क्लिक तो हुआ ही वैसे ही, तो आप उस केस में कुछ नहीं कर सकते हैं। एडसेंस ये मानेगा वो जो क्लिक है वो आपके लैपटॉप के या आपके कंप्यूटर के आईपी एड्रेस से हुए हैं, तो इस केस में आप गुनहगार बन गए हैं। दूसरा दोस्तों, don't tell your family members and friends to click on your ads. तो कई लोग क्या होते हैं, तो कई लोग क्या करते हैं कि वो अपने फैमिली मेम्बर को या अपने फ्रेंड्स को बोलते हैं भाई मेरा वीडियो देखो, उसमें जो एड्स आएगा उस पर तुम क्लिक करो। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल ना करें, क्योंकि एडसेंस और गूगल, यूट्यूब ये सब बहुत ही स्मार्ट है दोस्तों। वो आपके हर हरकत का वो निगरानी रखता है। आप कुछ भी गलत तरीके से कुछ काम करेंगे अपने लैपटॉप पे तो वो सब समझ लेता है। सपोज कर लिया आपने अपने फ्रेंड को कहा कि भाई मेरे एड्स पे क्लिक करो, तो बार बार क्लिक करेगा, बार बार आपके वीडियो को देखेगा, तो इससे क्या होगा, आपका CTR बढ़ जाएगा, क्लिक थ्रू रेट। सपोज कर लें आपके वीडियो पे 100 इंप्रेशन आया, 100 इंप्रेशन का मतलब होता है एड्स, 100 एड्स आए, उस पर आपके दोस्त ने 20 एड्स पे क्लिक कर दिया सपोज कर लें, तो आपका CTR है 20% हो जाएगा। CTR का मतलब यही होता है कि 100 एड्स में कितनी बार क्लिक हुए हैं, उसका परसेंटेज। तो इस पर मैं बाद में बात करूंगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है CTR, मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। तो ये सब आपको नहीं करना है, अपने फैमिली मेम्बर या अपने फ्रेंड्स को क्लिक करने के लिए नहीं बोलना है। ये सब जेन्युइन तरीके से होना चाहिए। यदि आप वीडियो बना रहे हैं तो इंडिया के हर लोकेशन से व्यू आने चाहिए, हर लोकेशन से क्लिक आने चाहिए। ये नहीं कि आप सपोज कर ले अहमदाबाद में रहते हैं या चेन्नई में रहते हैं तो सिर्फ चेन्नई से आ रहा है, चेन्नई में भी आप कहाँ कोई खास प्लेस में रह रहे हैं तो उसी प्लेस से आपको क्लिक्स आ रहा है। तो ये गूगल सब समझ जाता है ये, और तभी फिर आपके एडसेंस को ब्लॉक करता है। तो दोस्तों ये सब जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ ये आपका एडसेंस डिसेबल हुआ है और जिनका नहीं भी हुआ है, ये सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सबको आपको ऐसे ही करना है। दोस्तों आगे का पॉइंट है कि आप अपना जो वीडियो है वो whatsapp और facebook पे शेयर ना करें, क्योंकि हम कोई रिस्क नहीं ले सकते दोस्तों, क्योंकि हम एक नए youtuber हैं। खैर आप यदि पुराने youtuber हो जाएंगे, आपके 1 लाख 2 लाख हो जाएंगे तो कोई टेंशन की बात नहीं है। तब आपका जो adsense account है वो डिसेबल होने का चांस बहुत ही मिनिमम हो जाता है, बहुत ही कम होता है। adsense का जो suspension है वो नए youtuber के साथ ही होता है। तो दोस्तों मुझे यहाँ पे एक पॉइंट और ऐड करना है कि यदि आपको अपना वीडियो देखना है youtube पे कि कैसा दिखेगा, पहली बात तो आपको अपना वीडियो देखना ही नहीं चाहिए। कई लोग क्या करते हैं, एक दूसरे अकाउंट से अपना वीडियो देखते हैं, वो भी नहीं करना है दोस्तों। तो सही तरीका क्या है अपने वीडियो को देखने का, तो ये देखिए, ये मेरा channel है, ये मेरे वीडियोज़ हैं। तो सपोज़ कर ले ये मुझे वीडियोज़ देख रहे हैं तो मैं डायरेक्ट इस पर क्लिक नहीं कर दूंगा। मैं क्या करूँगा, मैं एडिट पे जाऊँगा और एडिट में जाने के बाद ये जो ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे आप क्लिक करके आप अपने वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे कोई भी एड्स नहीं आता है। तो यहाँ पे आप अपने वीडियो को चलाइए और यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपका वीडियो कैसा लगता है youtube पे। दोस्तों अगला जो पॉइंट है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, CTR, click through rate. तो इसका रेंज कितना होना चाहिए, कितने रेंज में ये CTR सेफ होता है। तो दोस्तों 15% के नीचे तक यदि आपका CTR रहे तो आप सेफ हैं, और इसके ऊपर 15 से यदि 20 के अंदर में आपका CTR आता है तो आपको यहाँ पे अलर्ट हो जाना है। आपको अपना CTR एक दिन में 2 बार या 3 बार चेक करते रहना है। तो दोस्तों आप ये CTR कहाँ से चेक करेंगे, तो चलिए मैं आपको अपने adsense account में ले चलता हूँ। तो ये देखिए, ये मेरा लाइव adsense account है। तो CTR चेक करने के लिए आप क्या करेंगे, आप नीचे आएंगे तो ये परफॉर्मेंस रिपोर्ट दिखेगा। तो दोस्तों अगर आपका जो adsense account का पुराना वर्जन है तो आप नए वर्जन में अपडेट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये मेरा नया वर्जन का adsense account है। तो इसमें क्या करेंगे, आप परफॉर्मेंस रिपोर्ट पे जाएंगे, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे आपको क्या करना है, जो फिल्टर आपको दिख रहा है, फिर यहाँ पे आप जो ब्लैंक जगह है इस पर आप क्लिक करेंगे और ये देखिए यहाँ प्रोडक्ट्स लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। और आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है होस्टेड adsense फॉर कंटेंट, तो आपको इस पर टिक कर देना है और यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है। इसके बाद आपको कुछ ऐसा लिखा हुआ मिलेगा। तो यहाँ पे आप तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी तक CTR आपको नहीं दिख रहा होगा। तो CTR देखने के लिए आपको ओवरव्यू है, ओवरव्यू के बगल में आपको दिया हुआ है क्लिक्स, इस पर आप क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए, क्लिक्स पे क्लिक करते ही आपको CTR यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो गया। और आप अगर नीचे आएंगे तो नीचे आपका एक सप्ताह का CTR शो करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं 1 वीक का CTR आपका यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों ये तो हुआ कि आप CTR ऐसा चेक करेंगे, लेकिन अगर आपका CTR 15 से 20 में है तो मैंने बोला है आपको अलर्ट हो जाने के लिए। अलर्ट इन द सेंस, यदि आपके 1 वीक में, मीन्स ये 1 वीक का जो स्टेटस है, इस 1 वीक में आपका CTR 3 दिन ऐसा होता है जो 15 से ऊपर जाता है, ध्यान से सुनिए आप लोग, तीन दिन ऐसा होता है जिसमें पंद्रह से ऊपर आपका CTR जाता है, या फिर ऐसा होता है आपका किसी दिन जो CTR है वो तीस, चालीस, पचास परसेंट बढ़ गया। तो उस केस में सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप अपने यूट्यूब अकाउंट में जाएंगे और आपके चैनल में जितने भी वीडियोज़ हैं और जिस भी वीडियो में आपने एड ब्रेक्स लगाए हैं तो उसे आप सबसे पहले डिसेबल कर देंगे। एड ब्रेक्स का क्या मतलब होता है कि यदि, यदि आपका वीडियो दस मिनट से ऊपर होता है तो आप क्या करते हैं, आप उसमें एड ब्रेक्स लगा देते हैं। इसका मतलब ये होता है कि आपके वीडियो में आपके अनुसार एड्स आएंगे। मतलब आप चाहते हैं मेरे वीडियो में दस एड्स आएँ तो दस एड्स आएंगे, पाँच एड्स आएँ तो पाँच। आपने कई वीडियो में एक्चुअली देखा ही होगा कि उनमें जो नीचे जो रहता है यहाँ पे पीला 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 दिखता है, तो वो एड ब्रेक्स रहता है। तो आपने यदि एड्स ब्रेक को लगाया है तो आप उसे हटा देंगे, तो वो एक्चुअली लगता कहाँ पे है और हटता कहाँ से है। ये जो आपको मोनेटाइजेशन है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको मिलता है एड ब्रेक्स। देखिए मैंने इस वीडियो पे लगाया है, मैं आपको दिखाता हूँ। एडिट एड ब्रेक्स में आप जाएंगे, ये देखिए मैंने इतने सेकंड में एड ब्रेक लगाया है, तो इसे आपको कैंसिल कर देना है। कैंसिल कहाँ से करेंगे, इस पे जाएंगे आप और इसको यहाँ से हटा के फिर आप यहाँ से सेव कर देंगे। तो ये सब आपने जितने भी वीडियोज़ में आपने एड ब्रेक लगाया है तो पहले आप इसे हटा देंगे। दूसरा, आपको अपने यूट्यूब चैनल को डीमोनेटाइज कर देना है। तो डीमोनेटाइज करने के लिए आप क्या करेंगे, आप अपने चैनल पे जाएंगे। चैनल पे जाने के बाद आपने ये देखिए यहाँ पे जो क्रिएट स्टूडियो आता है यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको ऐसा कुछ यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे आप चैनल पे क्लिक करेंगे। चैनल पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे दिखेगा मोनेटाइजेशन, तो फिर आपको मोनेटाइजेशन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद कुछ ये देखिए ऐसा कुछ आपको इंटरफेस दिखेगा जिसमें लिखा होगा मोनेटाइज वीडियोस और नीचे लिखा होगा डिसेबल मोनेटाइजेशन। तो आपको डिसेबल मोनेटाइजेशन में क्लिक करना है दोस्तों। और ये जो डीमोनेटाइजेशन है इसका ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, ये क्वेश्चन आता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप में यदि पेशेंस है, आप कम से कम 24 घंटे के लिए आप डिसेबल रखें। यदि आपको में पेशेंस नहीं है तो मिनिमम 15 घंटे तक डिसेबल रखे ही रखें। तो इसके बाद होगा क्या, अगर जानबूझ के कोई क्लिक नहीं कर रहा है तो 24 घंटे के बाद या 15 घंटे के बाद आपका CTR नॉर्मल हो जाएगा। आप क्या करेंगे, 24 घंटे के बाद आप फिर से इसे इनेबल कर देंगे। डिसेबल के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा इनेबल करने का। तो जैसे आप यहाँ पे आप देख सकते हैं मोनेटाइज वीडियोज़ का ऑप्शन यहाँ पे दे रहा है, तो वहाँ पे आपको लिखा रहेगा इनेबल मोनेटाइजेशन, तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो वापस आपका जो वीडियोज़ है मोनेटाइज हो जाएगा। तो, तो आप क्या करेंगे, आप पूरा दिन अपने वीडियोज़ को मोनेटाइज रखेंगे, पूरा दिन बीत जाएगा तो आप अपना CTR चेक करेंगे। तो आपका CTR यदि 10 से नीचे या 15 से नीचे हो जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, टेंशन की बात नहीं है।
लेकिन नहीं होता है और उल्टा बढ़ता ही जाता है, बीस, तीस, चालीस बढ़ जाता है। तो करना क्या आपको, तो आपको फिर से अपने वीडियोस को डीमोनेटाइज कर देना है और आपको समझ जाना है कि आपका कोई दुश्मन है या फिर कोई आपका हेटर्स है जो आपके वीडियोस पर जानबूझ के क्लिक कर रहा है, जो आपके वीडियोस के एड्स पे क्लिक कर रहा है, वो ये जानता है ऐसा करने से आपका AdSense account ब्लॉक हो जाएगा और आपका नुकसान होगा। तो वो आपका हेटर्स है, वो आपसे जलता है, वो आपके सब्सक्राइबर से जलता है, वो आपके ग्रोथ से जलता है। तो ऐसे में अपने वीडियोस को फिर से डिमोनेटाइज कर देंगे, वही सेम प्रोसेस है। उसके बाद एक फॉर्म आता है, इनवैलिड क्लिक कॉन्टैक्ट फॉर्म, मैं आपको दिखाता हूँ और मैंने इसे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे रखा है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहुँच सकेंगे। ये वो फॉर्म है, तो ये फॉर्म आपको भरना है। तो इस फॉर्म को आपको सही तरीके से भरना है। यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस होना चाहिए, यहाँ पे आपका आप पब्लिशर आईडी होना चाहिए। पब्लिशर आईडी आपको आपके AdSense account में मिल जाएगा। आप, आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन में जाएंगे ना तो आपको पब्लिशर आईडी मिल जाएगा। तो U R L where ad code appears, तो इसमें आपको अपने चैनल का यू आर एल दे देना है। चैनल का यू आर एल आप कहाँ से देंगे, तो ये आप देख सकते हैं, ये जो मेरा चैनल है तो यहाँ पे ये यू आर एल है, इसे आपको कॉपी करना है और यहाँ पे आपको भर देना है। टॉपिक में जाएंगे, टॉपिक में आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे आपको reporting unusual activity on your account पे क्लिक करना है। उसके बाद क्या करेंगे, आपको dates and clicks, date and times of the clicks activity कर देंगे। तो यहाँ पे आपको कितने डेट और कितने टाइम में लगा ऐसा फील हुआ कि आपके अकाउंट में क्लिक एक्टिविटी हो रही है, तो कोई भी डेट और टाइम यहाँ पे दे देंगे। यहाँ पे पैराग्राफ लिखना है, मतलब a paragraph describing what led you to believe the click activity is invalid. तो इस पैराग्राफ को मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप उसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। लास्ट में आता है please provide any data of your site, mobile app और यूट्यूब चैनल ट्रैफिक लॉग्स और reports that indicate suspicious IP address. तो इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पे आप अपने यूट्यूब चैनल पे जाएंगे और एनालिटिक्स में जाएंगे, ठीक है। एनालिटिक्स में जाने के बाद आपको नीचे आना है और आपको यहाँ पर डिवाइस दिख रहा होगा, डिवाइस पे क्लिक करेंगे। डिवाइस में क्लिक करने के बाद आप क्या करेंगे, इसका जो यू आर एल है इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और फिर आपको सबमिट कर देना है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपने ये फॉर्म भर दिया और आपने जो अपने वीडियोस को डिसेबल किया उसे फिर से इनेबल कर दिया और कितना भी CTR जा रहा है आपको फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, please keep in mind that it is your responsibility to prevent invalid clicks from occurring in your account.
तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि ये आपको देखना है, आप इसके रिस्पॉन्सिबल हैं। तो ऐसा नहीं कि आपने फॉर्म भरा और फिर आपने वापस इनेबल कर दिया अपने मोनेटाइजेशन को। आपको डिसेबल रखना है 24 घंटे के लिए, मिनिमम 15 घंटे के लिए, या उसके बाद भी कंट्रोल नहीं हो रहा है तो भी, भी आपको डिमोनेटाइज रखना है एक दो या तीन दिन के लिए। तो दोस्तों ये अच्छा है ना, यदि आप एक दो तीन दिन के लिए रखते हैं और इससे आपका अकाउंट बचता है हमेशा के लिए डिसेबल होने के लिए, तो ये एक अच्छी बात है। तो क्या होगा, तो अब जब एक दो दिन हो जाएगा तो आप अपने फिर से अपने वीडियोस को इनेबल कर देंगे। तो अब ये एक्चुअली ये करेगा क्या, आपका फॉर्म किस तरह काम करेगा कि जो भी बंदा आपके एड्स पे क्लिक कर रहा था, अब एडसेंस उसको ट्रेस करेगा और ट्रेस में यदि वो पाएगा कि हाँ कोई बंदा है जो जानबूझ के एड्स पे क्लिक कर रहा है, तो एडसेंस उसके यूट्यूब अकाउंट को ब्लॉक कर देगा। इससे फ्यूचर में आपके वीडियोस पे जो एड्स है उस पर वो क्लिक नहीं कर पाएगा। तो बेसिकली वो उसके अकाउंट को ही ब्लॉक कर देता है। तो दोस्तों मैं ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ यदि कोई AdSense account ब्लॉक होता है या सस्पेंड होता है तो उसका कितना दुख होता है, क्योंकि हम लोग एक youtuber हैं, नए youtuber हैं और दिन रात मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, एडिट करते हैं, उसे अपलोड करते हैं। मेहनत तो बहुत लगता है दोस्तों। उसके बदले में हमारा AdSense account ही ब्लॉक कर दिया था, जो हमारे अर्निंग का मेन स्रोत है। तो दुख तो बहुत होता है, बट एडसेंस को कोई दुख नहीं होता है। वो ये बिल्कुल नहीं समझेगा कि आप मेहनत करते हैं या नहीं करते हैं, वो आपके AdSense account को ब्लॉक कर देगा। हमारी जो स्थिति होती है वो एक नौकर से भी बदतर हो जाती है, क्योंकि नौकर यदि दस दिन ही काम करेगा तो दस दिन का पैसा लेगा। लेकिन एडसेंस में क्या होता है, आपका पिछले महीने का भी जो अर्निंग है ना, वो भी होल्ड कर दिया जाता है। तो ऐसे सिचुएशन से गुजरना पड़ता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो, आप सब कुछ इसके बारे में समझ चुके होंगे, ए टू जेड एडसेंस का क्या फंडा है आप सब कुछ समझ गए होंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप नए youtuber हैं और अभी तक आपका सस्पेंड नहीं हुआ है, इन बातों का ख्याल रखेंगे तो आपका फ्यूचर में कभी भी AdSense account डिसेबल नहीं होगा। और जिनका तीस दिन के लिए हुआ है तो वो जो मैंने बताया है आप वैसा ही करें तो आप भी सेफ रहेंगे। और दोस्तों हमारे channel को आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों को हर चीज़ में हेल्प करना चाहता हूँ, चाहे वो एडसेंस हो, YouTube हो, चाहे वो कोई भी टेक्नोलॉजी की बातें हो, मैं सब कुछ आपसे शेयर करना चाहता हूँ। तो प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ जुड़ जाएँ। और ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि कोई आपके क्वेश्चन हैं या सजेशन है तो कमेंट कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं एक अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए be happy and be safe.